देश के सबसे बड़े और इज्जतदार कारोबारी रतन टाटा को लेकर Bollywood से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। रतन टाटा की ज़िंदगी पर वेब सीरीज बनाने का ऐलान हो गया है। ये वेब सीरीज टाटा के 200 सालों के इतिहास पर बनेगी। आज के दौर में शायद ही कोई ऐसा यंगस्टर होगा जो रतन टाटा के बारे में ना जानता हो। उनकी ज़िंदगी के ऐसे तमाम किस्से हैं जो लोगों को आज तक नहीं पता। यहाँ तक लोग ये भी नहीं जानते कि रतन टाटा का दिल चार बार टूटा था। बिजनेस से जुड़ी कहानियों को स्क्रीन पर लाने में माहिर production house almighty motion picture ये तैयारी कर रही है। कंपनी ने टाटा परिवार पर सीनियर जर्नलिस्ट गिरीश कुबेर की किताब के राइट्स को खरीद लिया है। इकोनॉमिक्स टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक टाटा पर बनने वाली वेब सीरीज अब तक की सबसे बड़ी वेब सीरीज होगी, क्योंकि टाटा का इतिहास 200 सालों का है, इसलिए इस वेब सीरीज के तीन सीजन रिलीज किए जाएंगे। इस सीरीज के लिए प्रोडक्शन टीम ने रिसर्च का काम शुरू कर दिया है। सीरीज की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है। इसकी शूटिंग अगले छह सात महीनों में शुरू हो सकती है। लेकिन इस बीच सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार इस वेब सीरीज में टाटा का किरदार कौन निभाएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक बड़े बड़े एक्टर्स चाहते हैं कि film में टाटा के रोल के लिए उनकी कास्टिंग हो। इसके लिए कई बड़े एक्टर्स ने तो इस वेब सीरीज के मेकर्स को भी अप्रोच किया है। लेकिन हर्षद मेहता के ऊपर बनी स्कैम 1992 की तरह इस film के मेकर्स किसी ऐसे एक्टर को रतन टाटा के रोल के लिए कास्ट करना चाहते हैं जो अपने रोल से सभी को चौंका दे। इस लिस्ट में राजकुमार राव का नाम सामने आया है। वैसे इस बात की संभावना ज़्यादा है कि मेकर्स इस सीरीज से किसी नए चेहरे को लॉन्च करेंगे। टाटा पर बनने वाली इस वेब सीरीज में ऐसे कई खुलासे होंगे जिनसे पूरी दुनिया आज तक अनजान है। फिलहाल इस वेब सीरीज का ऐलान होते ही लोग इसके लिए काफ़ी एक्साइटेड हो गए हैं।